हेलो दोस्तों, 7k Kitchen में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए क्या है बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटा और बहुत ही हेल्दी एक ऐसा चीला जो बहुत ही टेस्टी बनेगा। और अगर आप डाइट पे हैं तो ये चीला एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। ये मैंने बनाया है बेसन और पोहे का चीला होता है। बेसन और पोहे को मिक्स करके आप दोस्तों ये चीला बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी होने वाला है और बहुत ही हेल्दी होने वाला है। और हेल्दी खाना चाहते हैं तो ये चीला एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है पनीर, 100 ग्राम पनीर ले लिया है। तो आप बंदे के हिसाब से, आप जितना बंदे हैं उतने हिसाब से पनीर ले सकते हैं। तो इसे तो हम पहले मैश कर लेंगे, इसे अच्छे से फोड़ लेना है। चाहे आप तो कद्दूकस से करना चाहें तो कद्दूकस से भी कर सकते हैं, नहीं तो हाथ की मदद से ही ना इसे छोटे-छोटे टुकड़े में ऐसे फोड़ लेंगे। तो इसे इस तरह से फोड़ लेना है। तो दोस्तों ये जो चीला है ना, आप एक बार खाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही मज़ा आ जाएगा आपको ब्रेकफास्ट के अंदर अगर आप ये खा रहे हैं। और अगर आप डाइट कर रहे हैं या आप अपना वेट लूज़ कर रहे हैं तो ये भी ज़रूर एक बार ट्राई करके देखिएगा। तो चलिए इसके अंदर अब हम डाल देंगे प्याज कटा हुआ। प्याज को हम छोटा-छोटा काटेंगे, बारीक प्याज काटना है। तो साथ ही में डालेंगे हम खूब सारा हरा धनिया। हरा धनिया से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इसके अंदर। तो यहाँ पे मैंने डाला एक मिक्स मसाला जो मैगी मसाला जैसा ही होता है। तो आपके पास ये है तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप स्किप कर दीजिए इसे। तो यहाँ पे डाला है स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर, साथ ही में डालेंगे हम थोड़ा सा यहाँ पे गरम मसाला और धनिया पाउडर और अमचूर पाउडर डाला है मैंने यहाँ पे। तो ये मसाले डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इससे तो मिक्स होता नहीं है, तो हाथ से अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए। तो ये स्टफिंग हमारी बनकर तैयार हो गई है। तो अब हम इसका चीला बनाएंगे। चीला बहुत ही टेस्टी बनता है। ये वाला चीला एक बार आप ट्राई करेंगे ना, मज़ा आ जाएगा आपको। ब्रेकफास्ट में, डिनर में बनाना चाहेंगे, अगर आपको रा, रात को हल्का हल्का कुछ खाना है तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इस तरह से जो है ना हम इसे अच्छे से मैश कर लेंगे, इसे बिल्कुल फोड़ लेंगे। तो हाथ की मदद से ही मैं कर रहा हूँ क्योंकि चम्मच से ये फूटेगा नहीं, तो अच्छे से मिक्स नहीं होगा ना। अगर मिक्स नहीं होगा तो कहीं नमक ज़्यादा और कहीं मिर्च ज़्यादा हो जाएगी, तो उसका मज़ा नहीं आएगा बिल्कुल भी। तो चलिए ये मैंने स्टफिंग बनाकर तैयार कर ली है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है थोड़ा सा पोहा। तो ये 50 ग्राम के लगभग पोहा होगा। तो आज मैं बनाऊंगा पोहे और इस बेसन का जो चीला है ना वो बहुत ही टेस्टी बनता है दोस्तों। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, पोहे को ग्राइंड कर लेना है। तो ग्राइंड क्या करना है, इसको बिल्कुल बारीक कर लेंगे। तो दोस्तों दूसरी ट्रिक मैं आपको ये बताता हूँ, अगर आप इसे ग्राइंड अभी नहीं करना चाहते तो ये बेसन के साथ भी आप इसे ग्राइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है आपका बेसन। तो बेसन के अंदर ये जो मैंने ग्राइंड करके पाउडर लिया है ये इसके अंदर डाल देंगे। तो ये भी ध्यान रखिएगा दोस्तों कि जो पोहा होता है ना वो पानी ज़्यादा पीता है, तो पानी की क्वांटिटी इसमें थोड़ा ज़्यादा रखिएगा। तो यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ स्वाद अनुसार नमक और साथ ही मैं डालूंगा हल्दी पाउडर। तो ये दो मसाले ही मैं डालूंगा इसके अंदर, ज़्यादा मसाले नहीं डालूंगा। तो चलिए पानी डालकर इसका अच्छा से एक बैटर बना लेंगे विदाउट लम्स का, बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए इसमें, अच्छे से फेंट लेंगे। तो इस तरह से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि कोई भी लम्स ना हो और पानी जो है अपने बैटर के हिसाब से ही डालिएगा, जैसे जैसे उसको रिक्वायरमेंट होगी, क्योंकि पोहा जो होता है वो थोड़ा पानी ज़्यादा सोख करता है तो बेसन कम ही करता है तो उसके अकॉर्डिंग, दोनों के अकॉर्डिंग आप पानी थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा, ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए बैटर और ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। तो चलिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो मिक्स करने के बाद दोस्तों इस तरह का बैटर होना चाहिए। तो अभी भी थोड़ा सा गाढ़ा है, मैं इसे जब बनाऊंगा तो थोड़ा थोड़ा पानी करके और डाल लूँगा। तो अच्छे से फेंटना बहुत ज़रूरी, जब तक ये फेंटेंगे नहीं ना तो बबल्स नहीं आएंगे इसके अंदर, एयर नहीं बनेगी। तो ये मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया है। तो चलिए इसे अच्छे से फेंट लेंगे। फेंटना बहुत ज़रूरी है दोस्तों इसे, जब तक ये फेंटेंगे नहीं ना, जब तक इसमें जो एयर नहीं बनेगी ना तो फूलेगा नहीं, मतलब फूलेगा नहीं तो फिर जो बनता है ना आपका चीला वो टेस्टी नहीं बनेगा। तो इस तरह से इसे फेंट लेना है। फेंटने के बाद दोस्तों अब इसको हम बनाएंगे गर्मा गर्म गर्मा गर्म चीले बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो इस तरह की आपका बैटर होना चाहिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो तवे को भी आप देख लीजिएगा कि आपने कैसे रखना है। पहले तो आप वो तवे को जो है पूरा से गर्म कर लीजिए, उसके बाद लो मीडियम कर लीजिए ताकि आपका वो चीला जो है वो फटे नहीं, चिपके नहीं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा देसी घी लगा रहा हूँ, एक ही बार लगाऊंगा, जितने भी डोसे बनाऊंगा मैं ज़्यादा नहीं लगाता। तो चलिए इस तरह से आप डाल देंगे इस पर। तो इसको डालने के बाद इसे अच्छे से स्प्रेड करेंगे धीरे धीरे से हाथों से। तो दोस्तों अगर आपका इस वक्त अगर तवा ज़्यादा गर्म होगा तो ये आपका चिपकेगा नहीं डोसा, चीला जो भी है ये आपका चिपकेगा नहीं, वो ऊपर उठने लग जाएगा। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा, जब डोसे पे जब तवे पे आप बैटर डालेंगे ना तो तवा ठंडा होना चाहिए, ताकि ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, जिससे वो नीचे कोई पकड़ को बना ले। तो इस तरह से अच्छे से डाल के इसमें थोड़ा सा डालेंगे देसी घी। तो आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल में ही बना सकते हैं, वैसे मैं देसी घी में ही बनाता हूँ। तो चलिए एक साइड से अच्छे से सिक लेने देते हैं। आप चाहें तो इसको ढककर भी पका सकते हैं, नहीं तो मैं तो दोनों साइड से पकाऊंगा इसे अलट पलट कर, क्योंकि उससे ना कच्चापन निकल जाता है इसका। तो इसको अच्छे से गर्म होने देंगे, अच्छे से नीचे से सिकने देंगे और अभी नहीं चलाएंगे। तो चलिए इसे सिकने देते हैं। तो अब हम देख लेते हैं इसको अच्छे से। ये देखिए नीचे से छूट जाता है ये बहुत ही आसानी से। तो दोस्तों जब ये पक जाए नीचे से तभी इसको छेड़ेगा, नहीं तो आपका ये जो है ना टूटने शुरू हो जाएगा। तो इस तरह से इसे देखिए आराम से हल्के हाथ से इसे निकाल लेंगे। तो चलिए इसको पलट देते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है नीचे। तो ये चीले बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो इसको आप नीचे से पकने देंगे। तो इस साइड से भी पकने के बाद दोस्तों अब इसमें स्टफिंग भरेंगे, क्योंकि यहाँ से भी हमारा पक चुका है। तो जो उसमें गीलापन जो होता है ना उसमें वो नहीं रहेगा और कच्चापन बिल्कुल भी नहीं रहेगा। तो चलिए पनीर की जो स्टफिंग हमने बनाई थी उसको भर लेते हैं। स्टफिंग आप अपने हिसाब से भर लीजिएगा, जितनी आपको अच्छी लगती है उस हिसाब से भर लीजिएगा। कम स्टफिंग भरेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगता है, नहीं तो फिर ज़्यादा ही पनीर पनीर हो जाता है। तो आप इस बात का भी ध्यान रखिएगा। तो चलिए बनकर तैयार हो गया है ये, तो इसे अच्छे से कर लेते हैं फोल्ड।
तो लीजिए, बहुत ही हेल्दी सा एक चीला बन गया है। आप इसे, आप चाहें तो इसे डिनर में भी खा सकते हैं, हल्का-हल्का सा रहता है। और आप चाहें तो अगर ब्रेकफास्ट में खाना चाहते हैं तो इसे ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं। तो ये चीला हमारा बनकर तैयार हो गया है, ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो ये पोहे और बेसन का चीला होता है दोस्तों, दोनों ही बहुत ही बेनिफिट देते हैं। तो लीजिए बनकर तैयार हो गया, बहुत ही टेस्टी सा चीला। इसको लाल वाली चटनी के साथ सर्व करेंगे, आप चाहें तो ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और ग्रीन चटनी की वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे अपलोड हो चुकी हैं, तो वहाँ पे जाके प्लीज़ ज़रूर देखिएगा। और अगर आप कहेंगे तो मैं इसका लिंक इसमें डाल दूँगा नीचे। तो लीजिए बनकर तैयार हो गया, बहुत ही टेस्टी सा हेल्दी सा एक ऐसे चीले की रेसिपी जो आप खाएँगे तो बहुत ही हल्का-हल्का लगेगा। तो लीजिए बनकर तैयार है बहुत ही टेस्टी सा चीला।